नमस्कार दोस्तों, आज हम बात करेंगे आवर्त सारणी के बेसिक कॉन्सेप्ट्स के बारे में। जैसा कि आप लोग जानते हैं, अगर आपको आरआरबी, एनटीपीसी, ग्रुप डी या अदर कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स को क्रॉस करना है तो जीएस सबसे बेहद इंपॉर्टेंट पार्ट है। और जीएस में आपके कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स में आपके आवर्त सारणी से दो से चार क्वेश्चन पूछे ही जाते हैं सभी एग्जाम्स में। तो आज अपन बेसिक लेवल कवर करेंगे, थोड़ा बेसिक अंडरस्टैंडिंग बनाएंगे, फिर अगले वीडियो में अपन थोड़ा उसके डीप में जाएंगे। तो जैसा कि आप सभी लोग जानते हैं कि आपको कुछ फैक्ट्स होते हैं जो आवर्त सारणी से संबंधित आने चाहिए। तो जो आधुनिक आवर्त सारणी है उसके जनक कहे जाते हैं आपके मेंडलीफ। तो who is the father of periodic table? So the father of periodic table is Mendeleev, Dmitri Mendeleev. इन्होंने ही आपकी आवर्त सारणी दी थी। जो आवर्त सारणी इन्होंने दी थी वो किस पर आधारित थी? वो आपके परमाणु भार पर आधारित थी। आप बस ध्यान से सुनते जाइए, हर एक चीज़ आपको समझ में आएगी। अगर कोई डाउट है तो कमेंट बॉक्स में आप पूछ सकते हैं। तो आधुनिक आवर्त सारणी किसने दी थी? आधुनिक आवर्त सारणी दी थी मोजले ने, जो थी आपके परमाणु क्रमांक पर आधारित। और जो पुरानी आवर्त सारणी थी वो दी थी मेंडलीफ ने, और वो आधारित थी आपकी परमाणु भार पर। तो जब मेंडलीफ ने आवर्त सारणी दी थी तो उसमें आपके नौ वर्ग थे, आपके सिर्फ नौ वर्ग थे और सात आवर्त थे। लेकिन जो आपकी आधुनिक आवर्त सारणी है उसमें आपके हो गए हैं, आपके अठारह वर्ग हो गए हैं और आपके सात आवर्त हो गए हैं। अब ये वर्ग क्या होते हैं और आवर्त क्या होते हैं? तो आवर्त होते हैं आपके ये क्षैतिज, ये जो क्षैतिज रखे गए हैं, पहला आवर्त, दूसरा आवर्त, तीसरा, इस टाइप से सात आपके आवर्त होते हैं। और जो आपके ऊर्ध्वाधर रखे गए हैं, सॉरी, तो आपके इन ऊर्ध्वाधर खानों को वर्ग कहा जाता है, जिनकी संख्या क्या है, एक से लेके अठारह तक है। अब इनको आपको पता भी होना चाहिए। आपका जो पहला आवर्त है उसमें आपके दो ही तत्व रखे गए हैं। जिस प्रकार से अपन इलेक्ट्रॉनिक विन्यास भरते हैं उसी प्रकार से तत्वों को रखा गया है। सबसे पहले तो आपको एक से बीस तक तत्वों के परमाणु क्रमांक और उनके संकेत पता होना चाहिए। जैसे कि आपका फर्स्ट पर आता है हाइड्रोजन, सेकंड पर आता है आपका helium, then lithium, beryllium, boron, पाँच पर कार्बन का परमाणु क्रमांक छः, सात पर नाइट्रोजन, आठ पर ऑक्सीजन, नौ पर फ्लोरीन, दस पर नियॉन, ग्यारह पर सोडियम, बारह पर मैग्नीशियम, तेरह पर आपका एल्यूमिनियम, फिर सिलिकॉन, फास्फोरस, पंद्रह पर सल्फर, सोलह पर क्लोरीन, सत्रह पर आर्गन, अठारह पर पोटेशियम, उन्नीस पर और कैल्शियम बीस पर। तो आपको इनके प्रतीक और उनके परमाणु क्रमांक पता होना चाहिए। फिर आपको उनका इलेक्ट्रॉनिक विन्यास भी भरना आना चाहिए। इलेक्ट्रॉनिक विन्यास कैसे भरते हैं, चलिए अपन एक ब्लैक पेज ले लेते हैं। तो तत्वों के प्रतीक और परमाणु क्रमांक याद करने के बाद आपको उनका इलेक्ट्रॉनिक विन्यास भरना आना चाहिए। इलेक्ट्रॉनिक विन्यास कैसे भरते हैं, जैसे मुझे पूछ लिया एल्यूमिनियम का इलेक्ट्रॉनिक विन्यास क्या होगा, तो आपको पता होना चाहिए एल्यूमिनियम का परमाणु क्रमांक होता है तीन।
तो पहली कक्षा में आते हैं आपके दो इलेक्ट्रॉन बोहर के सिद्धांत के अनुसार, दूसरे में आपके आते हैं आठ और बाकी जो रह गए वो आ जाएंगे यहाँ तीन। तो इस टाइप से आपका इलेक्ट्रॉनिक विन्यास भरा जाता है। इसका एक क्रम होता है कि पहले आपके दो इलेक्ट्रॉन भरे जाएंगे, फिर आठ, देन आठ, फिर अठारह, फिर अठारह और अंत में बत्तीस। और यही आपके आवर्तों में तत्वों की संख्या को बताते हैं। तो पहले आवर्त में आपके दो तत्व होते हैं, क्योंकि अगर दो इलेक्ट्रॉन हैं तो वो पहले आवर्त में फिल हो जाएंगे और बाकी आठ इलेक्ट्रॉन दूसरे आवर्त में फिल हो जाएंगे, यानी दूसरे आवर्त में तत्वों की संख्या आठ, तीसरे में भी आठ, तीसरे में आठ, चौथे में अठारह, पाँचवें में अठारह, छः में बत्तीस और सातवां आवर्त आपका अपूर्ण है। तो इस टाइप से आपको ये चीज़ें भी पता होनी चाहिए। इसके बाद आपसे पूछा जा सकता है उसकी संयोजकता। तो संयोजकता निकालना भी आपको आना चाहिए। संयोजकता होती है किसी भी परमाणु के बाह्यतम कोश में उपस्थित इलेक्ट्रॉनों की संख्या है जो बाह्यतम कोश में जो आदान प्रदान करते हैं। जैसे उन्होंने पूछ लिया मैग्नीशियम की संयोजकता क्या होगी, ऑप्शन में दे दिया प्लस दो, माइनस दो, प्लस तीन, माइनस तीन। तो पहले आपको पता होना चाहिए मैग्नीशियम का परमाणु क्रमांक बारह। तो इसका जब इलेक्ट्रॉनिक विन्यास भरेंगे तो पहले कक्षा में दो इलेक्ट्रॉन जाएंगे, दूसरे में आठ और बाकी इलेक्ट्रॉन आपके तीसरी कक्षा में चले जाएंगे। तो यहाँ से आपके दो टाइप से चीज़ें हो सकती हैं। तो यहाँ पे ये क्या कर सकता है, दो इलेक्ट्रॉनों को त्याग सकता है या छः इलेक्ट्रॉनों को ले सकता है, यानी इसको अपना अष्टक पूरा करना है। तो दो इलेक्ट्रॉनों को त्यागना आसान होगा, इसलिए वो वो काम करेगा जिसमें आसानी हो। तो दो इलेक्ट्रॉनों को त्यागना उसके लिए आसान है, उसमें एनर्जी कम वेस्ट हो रही है, इसलिए वो दो इलेक्ट्रॉनों को त्यागेगा और उस पर प्लस दो का चार्ज आएगा। इलेक्ट्रॉनों को त्यागना मतलब इलेक्ट्रॉनों की कमी होना, और इलेक्ट्रॉन कैसा है, निगेटिव पार्टिकल है, ऋणावेशित है, इसलिए इलेक्ट्रॉन त्याग दिया यानी इलेक्ट्रॉन की कमी हो गई, इसलिए उस पर प्लस दो का चार्ज आ गया। तो इस टाइप से आपकी संयोजकता भी निकाल सकते हैं। तो चलिए बताइए एल्यूमिनियम की संयोजकता क्या होगी। एल्यूमिनियम का होता है आपका तेरह, तो यहाँ से आपका भरेगा दो आठ तीन, तो इसकी संयोजकता हो जाएगी तीन, क्योंकि तीन इलेक्ट्रॉन त्याग देगा। अगर पूछ लिया गया क्लोरीन की संयोजकता, तो क्लोरीन का होता है सत्रह, दो आठ और सात। तो ये क्या कर सकता है, सात इलेक्ट्रॉन त्याग सकता है या एक ले सकता है। तो ये क्या करेगा, एक इलेक्ट्रॉन बाहर से ले लेगा, क्योंकि सात त्यागने में ज़्यादा एनर्जी वेस्ट होगी। अगर इलेक्ट्रॉन ले रहा है मतलब उस पर माइनस का चार्ज आ जाएगा। बस इतना याद रखना है आपको, कब माइनस आएगा कब प्लस आएगा, यानी जब वो लेगा तो माइनस, जब देगा तो प्लस। तो इसे आप अपने तरीके से याद कर सकते हैं। अगला क्वेश्चन आपका पूछा जा सकता है आवर्तों की संख्या और वर्गों की संख्या, यानी कौन से वर्ग में आएगा तत्व, तो कौन से आवर्त में आएगा। जैसे उन्होंने दे दिया एक थर्टी परमाणु क्रमांक वाला तत्व को आवर्त सारणी में किस आवर्त और किस वर्ग में रखा जाएगा। तो इसका पहले अपन भरेंगे इलेक्ट्रॉनिक विन्यास। तो भरते हैं दो आठ आठ, यहाँ तक आपके आठ भरते हैं। फिर आपका चौथे आवर्त से अठारह और पाँच में भी अठारह, लेकिन यहाँ पर आपके कितने हो गए, इसको अपन इरेज कर लेंगे। यहाँ पे आपके कितने हो गए, छत्तीस इलेक्ट्रॉन हो गए। तो बाकी जो आपके दो इलेक्ट्रॉन हैं वो आपके इधर पे आ जाएंगे। तो इस टाइप से आपका कहाँ पहुँच गया है, एक दो तीन चार पाँच, यानी ये आपके पाँचवें आवर्त में रखा जाएगा थर्टी एट परमाणु क्रमांक वाला तत्व। और ये जो लास्ट में इसका दो है ये इसका वर्ग बताया गया, यानी दूसरे वर्ग में और पांचवें आवर्त में रखा जाएगा। यानी जितने आपके कक्षक भरे जाएंगे वो आपके आवर्तों को बताएंगे और जो लास्ट में इलेक्ट्रॉन होते हैं वो उसके वर्ग को बताएंगे। चलिए एक क्वेश्चन और करते हैं इसी टाइप से। उन्होंने दे दिया उन्नीस परमाणु क्रमांक वाले तत्व को किस आवर्त और किस वर्ग में रखा जाएगा। तो भरते हैं इसका परमाणु क्रमांक, भरेंगे दो आठ आठ और एक हो गया उन्नीस, यानी इसको रखा जाएगा एक दो तीन चार, यानी चौथे आवर्त में रखा जाएगा आपका, और कौन से पहले वर्ग में रखा जाएगा। तो मैंने बताया वर्गों की संख्या है अठारह और आवर्तों की संख्या है सात। तो इस टाइप से क्वेश्चन बन सकते हैं जिनके आंसर आपको आने चाहिए। अब अपन चलते हैं उधर। अब इसके बाद आपको याद रखना है आवर्त सारणी में तत्वों को किस प्रकार वर्गीकृत किया गया। तो आपके जो पहले वर्ग में रखे गए हैं तत्व उनको कहते हैं क्षारीय धातु। उनको क्या कहते हैं, क्षारीय धातु कहते हैं, क्योंकि उन धातुओं के जो लवण हैं या जो अयस्क हैं वो क्षारीय होते हैं, उनके ऑक्साइड क्षारीय होते हैं, इसलिए उनको क्षारीय धातु कहते हैं। तो पहले वर्ग में किसको रखा गया है, क्षारीय धातुओं को, और अंतिम वर्ग में किसको रखा गया है, शून्य वर्ग के तत्व बोलते हैं इनको, अक्रिय गैसें या निष्क्रिय गैसें बोलते हैं। तो जो आपका अठारहवां वर्ग है या अंतिम वर्ग है उसमें शून्य गैसें या अक्रिय गैसों को रखा गया है, जिनके नाम है helium, neon, argon, krypton, xenon और रेडॉन। इन सभी की आपको ट्रिक भी है, लेकिन आप इसकी ट्रिक है हलीना की रब से फरियाद। क्षारीय धातुओं की ट्रिक है हलीना की रब से फरियाद। और इसी प्रकार से आपकी अक्रिय गैसों की ट्रिक है हीना, नीना और करीना की रब से फरियाद। तो ट्रिक का वीडियो मैं अलग से बना दूंगा, ट्रिक सभी की है, अभी थोड़ा सुन लीजिए ध्यान से। ट्रिक पहले वर्ग की ट्रिक है आपकी हलीना की रब से फरियाद, दूसरे की ट्रिक है आपकी बेटा मांगे कार बाप राजी। तो इस प्रकार से आप रख सकते हैं, बेटा से आपका बेरिलियम, मांगे से आपका मैग्नीशियम, कार से कैल्शियम, स्ट्रॉन्शियम से स्कूटर से स्ट्रोंशियम, बाप से बेरियम और राज़ी से रेडियम। ये आपको क्रम याद रखने पड़ेंगे कि पहले वर्ग में इन तत्वों को रखा गया, दूसरे में इनको रखा गया है, तीसरे में यहाँ से आपका होता है तीसरा या तेरहवां वर्ग। क्योंकि अब आपको एक चीज़ और समझनी है, ये जो पहले और दूसरे वर्ग के तत्व होते हैं इनको कहते हैं एस ब्लॉक के तत्व। क्यों कहते हैं? क्योंकि इनका जो इलेक्ट्रॉन है, अंतिम इलेक्ट्रॉन एस कक्षक में जाता है। आपके चार कक्षक होते हैं एस पी डी एफ, और ये जो आपके तेरह से अठारह के तत्व हैं इनको कहते हैं आपके पी ब्लॉक के तत्व, और ये जो आपके मध्य में रखे गए हैं इनको कहते हैं डी ब्लॉक के या संक्रमण धातु तत्व। और ये जो नीचे पड़े हैं बरामदे में, इनके लिए जगह नहीं थी इसलिए इनको बरामदे में डाल दिया, इनको कहते हैं आपके एफ ब्लॉक के तत्व। एफ ब्लॉक में आपकी दो श्रेणियां होती हैं, एक होते हैं आपके 57 से 71 तक के तत्व जिनको कहते हैं आपके लेंथेनॉइड। तो लेंथेनॉइड कहाँ से कहाँ तक आते हैं आपके 57 से 71 तक के जो 14 तत्व हैं उनको लेंथेनॉइड कहते हैं। इसी प्रकार आपके 89 से बाद यानी 90 से 103 तक जो आपके तत्व हैं इनको कहते हैं आपके एक्टिनॉइड्स। जो पॉइंट मैं बता रहा हूँ बहुत ही इंपॉर्टेंट है, इनको आपको याद कर लेना है। तो इस टाइप से चीज़ें हैं आवर्त सारणी में। मैं आपको बता रहा था वर्ग, तो इन वर्गों की ट्रिक होती है इनको याद करने की। जैसे आपके, आपको तेरहवें वर्ग के तत्वों को याद करना है, होते हैं boron, aluminium, gallium, indium, thallium. तो इसकी ट्रिक है वैगन, आलू, गाजर इन थैला। इसी प्रकार इसकी ट्रिक है आपकी कार्बन फैमिली की, इसी प्रकार नाइट्रोजन की है, ऑक्सीजन, फ्लोरीन की है। तो आपको याद रहता है fluorine, chlorine, bromine, iodine, astatine. तो इतनी चीज़ें आपको पता चल गई। अब एक चीज़ और सुन लीजिएगा, इसमें आपके होते हैं गुणधर्मों में आवर्तता। अब अगर आप आवर्त सारणी में बाएं से दाएं बोले तो बाएं से दाएं मतलब ये आपका बाएं है, इधर से इधर जाना है आपको। तो बाएं से दाएं जाने पर कौन सी चीज़ें बढ़ती हैं और कौन सी चीज़ें घटती हैं ये भी आपको पता होना चाहिए। तो बाएं से दाएं जाने पर आपको तीन चीज़ें याद रखनी है, आयनन ऊर्जा, इलेक्ट्रॉन बंधुता और विद्युत ऋणात्मकता। आयनन ऊर्जा, इलेक्ट्रॉन बंधुता और विद्युत ऋणात्मकता, ये तीन चीज़ें आपकी बाएं से दाएं जाने पर बढ़ती हैं। कहाँ पर? आवर्त में। ये आपके आवर्त है ना ऐसे क्षैतिज, और यही चीज़ यहाँ पर उल्टी होती है वर्ग में। अब अगर वर्ग में आप ऊपर से नीचे आएंगे तो आपकी आयनन ऊर्जा, आयनन विभव, विद्युत ऋणात्मकता, इलेक्ट्रॉन बंधुता, ये चीज़ें क्या होंगी? घटेंगी। तो कुछ रटने वाली बात नहीं है, सब कॉमन सेंस है। अगर यहाँ पर कोई चीज़ बढ़ रही है तो यहाँ पर घटेगी वर्ग में। दूसरी बात, आपकी जो आयनन, सॉरी, आपकी जो आयनिक त्रिज्या है, आपकी परमाणु त्रिज्या है, वो आपकी इधर जाने पर घटती है और इधर जाने पर बढ़ती है, यानी वर्ग में आपकी बढ़ती है और आवर्त में आपकी घटती है। और ये फैक्ट ये भी बनता है कि आवर्त सारणी में सबसे विद्युत ऋणी तत्व कौन सा है, यानी सबसे ज़्यादा विद्युत ऋणात्मकता होती है वो होती है आपके फ्लोरीन की, और सबसे ज़्यादा इलेक्ट्रॉन बंधुता होती है आपके क्लोरीन की। अभी इलेक्ट्रॉन बंधुता क्या होती है, विद्युत ऋणात्मकता क्या होती है, अपन देखेंगे अगले लेक्चर में। तो इस टाइप से आवर्त सारणी का एकमात्र तत्व जो आवारा तत्व है वो है आपका हाइड्रोजन, क्योंकि ये आपके क्षारीय धातुओं से और हेलोजन से, इनको आपके हेलोजन कहते हैं। सत्रहवें वर्ग के समूह को क्या कहते हैं, हेलोजन, इनसे आपका ये समानता रखता है, इसी कारण आपके हाइड्रोजन को आवारा तत्व कहते हैं। और आवर्त सारणी में आपको एक चीज़ और याद रखनी है कि ये nitrogen family, nitrogen family, oxygen family और फ्लोरीन फैमिली, इनको और भी अन्य नामों से जाना जाता है। जैसे आपके अठारहवें वर्ग के तत्वों को शून्य गैस के तत्व कहते हैं, अक्रिय गैसें भी कहते हैं, निष्क्रिय गैसें भी कहते हैं। उसी प्रकार नाइट्रोजन फैमिली के तत्वों को कहते हैं निकोजेंस। क्या कहते हैं? निकोजेंस, क्योंकि इनके जो तत्व हैं वो विषैले होते हैं। निकोजेंस का मतलब होता है जहरीले या विषैले होते हैं। और आपके जो ऑक्सीजन फैमिली के तत्व हैं, oxygen, sulphur, selenium, tellurium, polonium, इसकी ट्रैक है ओल्ड स्टाइल से टीपो। तो इसके जो तत्व हैं इनको कहते हैं चैल्कोजन। इनका जो साधारण नाम है वो क्या है? चैल्कोजन्स, ये आपको याद रखना है। और जो आपके ये सत्रहवें वर्ग के तत्व हैं इनको बोलते हैं हेलोजन, क्योंकि इनके तत्व हैलाइडों के रूप में पाए जाते हैं। बाकी आप एक बार इसको अच्छे से देख लीजिएगा, इसका आपको पीडीएफ वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी, तो इसको डाउनलोड कीजिएगा और अच्छे से समझिएगा, क्योंकि अगर आपने इस आवर्त सारणी को समझ लिया तो अगर आपको ये रट गई, आपने बनाना सीख ली, तो आप कोई भी क्वेश्चन कर देंगे आसानी से। और इसको बनाने के तरीका यही है कि पहले आप सिर्फ नंबर दें एक दो। तो थैंक यू, आज के लिए इतना ही, मिलते हैं अगले वीडियो में। जब तक के लिए take care, thank you, love you all.